नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने बचपन में ज़रूर खाए होंगे गुड़ और murmure के लड्डू। जी हाँ, आज की रेसिपी murmure के लड्डू। सबसे पहले आपको murmure ले लेने हैं और गुड़ लेना है। गुड़ को थोड़ा छोटा-छोटा कर लीजिए। आपको ध्यान रखना है, यदि आपके murmure पुराने हैं तो इसको आप कढ़ाई में पहले भून सकते हैं। यदि अच्छे कड़क हैं तो इसको आप डायरेक्ट बना सकते हैं। ये हमारे जो murmure फ्रेश मैं बाज़ार से अभी लेके आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं कढ़ाई में गुड़ डालूँगा और इसको अच्छे से मेल्ट कर लूँगा, यानी गुड़ की चाशनी बना लेनी है आपको। इसको हिलाते रहिए धीमे धीमे, जिससे क्या है गुड़ नीचे लगे ना। और इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। आप पहले डाल दीजिए या बाद में डाल दीजिए। ये देखिए हमारा गुड़ जो है हल्का हल्का मेल्ट होना शुरू हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगा एक चम्मच घी, क्योंकि सर्दियों का सीजन है, घी हमारा जम चुका है। और उसके बाद जब आपका चाशनी अच्छे से तैयार हो जाती है तो जो murmure हैं उनको ऐड कर देना है, अच्छे से मिक्स कर देना है। कुछ इस तरह से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद में आप हाथों में हल्का सा पानी या हल्का सा तेल लगा के इसके छोटे-छोटे लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसके लड्डू बना लेता हूँ। हल्का सा हाथों में पानी लगा लीजिए या हल्का सा तेल लगा लीजिए, जिससे क्या होगा आपके लड्डू हाथों में चिपकेंगे नहीं। और इसको बनाना बहुत ही आसान था, देखा आपने। इसको सर्दियों में बैठे-बैठे खाइए और बच्चों को भी खिलाइए। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए आप लोग। सो फ्रेंड, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए, जिससे कि आपको नए-नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching. Enjoy with new recipe murmure के लड्डू, सबकी पसंद। ज्ञान को शेयर कीजिए, अपने तक सीमित मत रखिए। ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप सोच रहे हैं कैसे, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you for watching.